भारत में जब वैक्सीनेशन का कार्यक्रम शुरू हुआ था उस समय देश के लगभग 500 बड़े मीडिया हाउसेस, 100 बड़े पत्रकार, 150 नेता, लगभग 250 एनजीओ और 200 ऊंची पोस्ट से रिटायर आईएएस, पीसीएस जज और लगभग 350 कार्टून इस वैक्सीनेशन के विरोध में बनाए गए थे कि ये वैक्सीन आपके लिए खतरनाक है, ये वैक्सीन जानलेवा हो सकती है, आप इसे मत लगवाइए। और वही लोग अब सरकार से ये सवाल पूछ रहे हैं कि आप हमारे हिस्से की वैक्सीन विदेशों में क्यों भेज दिए। तो चलिए हम आपको इस सवाल का जवाब भी देने की कोशिश करते हैं। भारत में वैक्सीन बनाने वाली दो कंपनियां सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक ने जिन देशों से रॉ मटेरियल लिया था उनके साथ एक करार किया था कि जब आपका वैक्सीन रेडी हो जाएगा तो उसमें से कुछ हिस्सा आप हमको भी देंगे। इसे कॉमर्शियल लाइबिलिटी बोलते हैं। और इन दोनों कंपनियों ने उन देशों को लगभग 6 करोड़ डोजेस दिए हैं। इसके अलावा भारत सरकार ने 7 देशों को लगभग 78 लाख वैक्सीन की डोजेस और वहीं यूएन को 2 लाख वैक्सीनेशन की डोजेस दिए हैं। यानी भारत सरकार ने सिर्फ 80 लाख डोजेस ही बाहर के कंट्रीज में भेजे हैं। और ये वही लोग सवाल पूछ रहे हैं जो मुसीबत आने पर, हमारे देश में मुसीबत आने पर बांग्लादेश और इस्लामिक कंट्रीज के साथ खड़े हो जाते हैं, जो गांधीवादी विचारधारा को सपोर्ट करते हैं, वही लोग भारत की मदद को, दूसरे देशों की मदद पे हमारे ऊपर सवाल उठा रहे हैं। अगर हम बात करें इन आंकड़ों की, जो भारत सरकार ने बाहर के देशों में वैक्सीनेशन भेजी है, वैक्सीन भेजी है लगभग 80 लाख संख्या की, तो उसे अगर हम 2 से डिवाइड करते हैं तो लगभग 40 लाख लोगों को ही वैक्सीन हमारे देश में लग सकती थी, जबकि वास्तव में अभी 16 करोड़ के ऊपर हमारे देश में लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। इसके अलावा जितने वैक्सीन के लिए 80 लाख डोजेस के लिए हाय तौबा मच रही है, इतना वैक्सीन भारत बायोटेक और सीरम इंस्टीट्यूट लगभग 3 दिन में ही प्रोडक्शन कर लेंगे। लेकिन इसके अलावा भी सरकार के खिलाफ एक जानबूझकर ये माहौल तैयार किया जा रहा है और सरकार को सिर्फ और सिर्फ बदनाम करने की कोशिश किया जा रहा है। तो आप धैर्य रखिए, आपके हिस्से का वैक्सीन बहुत जल्द रेडी हो जाएगा। और वैक्सीन कोई एक दिन में तैयार होने वाली चीज नहीं है कि आपने जमीन में नल खोला, पानी निकाला और आपने वैक्सीन लगा दिया। ये एक प्रोसेस है जिसको बनने में थोड़ा समय लगता है। इसके अलावा मैं आपके साथ एक रिपोर्ट शेयर कर रहा हूं जिसे आपको देख के लग जाएगा कि वाकई भारत सरकार वैक्सीनेशन के लिए कितना तत्पर है और हमारे देश में वैक्सीनेशन कितना जल्दी हो रहा है।
रोटा वायरस पूरी दुनिया में 1978 में आया था और लगभग जिसमें 25 लाख लोग मरे थे और भारत में इसका वैक्सीनेशन लगभग 17 साल बाद यानी 2015 में स्टार्ट हुआ था। वहीं जापानी एनसेफेलिटिस से ये बीमारी 1930 पूरी दुनिया में आई थी और इसमें लगभग मरने वालों की संख्या 65 लाख थी और भारत में इसका वैक्सीनेशन लगभग 83 साल बाद शुरू हुआ था। वहीं पूरी दुनिया में हेपेटाइटिस बी लगभग 1982 में आया था और जिसमें लगभग 80 लाख लोगों ने अपनी जान गंवाई थी और भारत में इसका वैक्सीनेशन 20 साल बाद यानी 2002 में शुरू हुआ था। वहीं पोलियो बीमारी पूरी दुनिया में 1955 में आई थी और इससे लगभग 9 करोड़ लोग इन्फेक्टेड हुए थे और ये इसका वैक्सीनेशन भारत में 23 साल बाद शुरू हुआ था। वहीं टेटनस जो पूरी दुनिया में 1924 में आया था और इससे लगभग 6 करोड़ लोग इन्फेक्टेड हुए थे और भारत में इसका वैक्सीनेशन 44 साल बाद यानी 1978 में शुरुआत हुआ था। वहीं कोरोना वायरस पूरी दुनिया में 2019 और जबकि भारत में 2020 में आया और इसका वैक्सीनेशन 2021 से शुरू हो गया। यानी सरकार वैक्सीनेशन के लिए कितना सीरियस है, आप इस डाटा से अंदाजा लगा सकते हैं। तो किसी के बहकावे में मत आइए, आपके वैक्सीनेशन का नंबर बहुत जल्द आएगा, अपना ध्यान रखिए। क्या होता अगर इस कोरोना काल में कांग्रेस की सरकार होती। इस वीडियो को देखने के लिए आप आई बटन को क्लिक करिए और आप हमारे चैनल तपो भारत को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को शेयर करना और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you for watching Tapo Bharat.